अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Authentic Indian Cook YouTube channel. आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं refreshingdrink recipe. इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चिया सीड्स लिया है, इसे भिगो कर रख दूँगी मैं। अगर आपके पास चिया सीड्स ना हो तो आप बेसल सीड्स भी ले सकते हो। यहाँ पर मैंने एक watermelon ले लिया है, इसे टू पीसेस में कट कर लेंगे इस तरह से। आप देख सकते हो watermelon फ्रेश है और इसका कलर भी बहुत अच्छा है। अब इसके हम क्यूब्स निकाल कर इस तरह से, मैंने यहाँ पर नाइफ़ का यूज़ नहीं किया है, आप देख सकते हो। इस तरह से स्पून की मदद से ही सभी watermelon निकाल कर मैं एक जूसर में डाल दूँगी जूस बनाने के लिए। इस तरह से बना कर दीजिएगा जब आपके घर में मेहमान हो या फिर आप इफ्तार पार्टी कर रहे हो, इस तरह से जूस बनाकर सर्व करिएगा। refreshingdrink बहुत अच्छा लगेगा और ये बहुत मज़ेदार भी बनता है। समर्स के लिए तो ये रेसिपी परफेक्ट है क्योंकि ये ड्रिंक कूल होता है, रिफ़्रेशिंग होता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। देखिए मैंने स्पून की मदद से सभी watermelon को इस तरह से निकाल लिया है। अब ये जो छिलका है watermelon का हम फेंकेंगे नहीं, वीडियो पूरा देखते रहिए, स्किप मत करिएगा। जूसर में हम ऐड करेंगे watermelon के पीसेस के साथ थोड़े फ्रेश मिंट लीव्स, पुदीने के पत्ते और शुगर। शुगर आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर चार बड़े चम्मच डाले हैं। अब ये जो watermelon का छिलका जो राउंड शेप में हमने रखा है, इसी में हम डाल देंगे हाफ़ टी स्पून चाट मसाला, हाफ़ टी स्पून काला नमक और एक लेमन जूस। अब ये जो जूस हमने बना लिया है जूसर में, इसे स्ट्रेन कर देंगे एक स्ट्रेनर की मदद से। फ्रेंड्स, मेरे रेसिपीज़ आपको पसंद आते हो, ये refreshingdrink आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, दूसरों को शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी हेल्प हो जाए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए बेल आइकॉन के साथ। अगर आप बेल को क्लिक करोगे तो मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेंगी। देखिए इस तरह से स्ट्रेनर की मदद से जूस स्ट्रेन करने के बाद अब ये पल्प को हम हटा देंगे। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा watermelon का जूस निकला है, कलर इसका ब्यूटीफुल है। आप ये refreshingdrink recipe ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए आपको ये ड्रिंक रेसिपी कैसी लगी। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो हमने चाट मसाला, काला नमक और नींबू का जूस watermelon के छिलके में डाला था, जूस के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। जब आपको सर्व करना हो आइस क्यूब्स के साथ ठंडा ठंडा सर्व कीजिएगा। आइस क्यूब्स हम डालेंगे एक ग्लास में और ऊपर से डाल देंगे थोड़े फ्रेश मिंट लीव्स, पुदीने के पत्ते और जूस इस तरह से डाल दीजिए। हमने चिया सीड्स भिगो कर रख दिया था, वो हम ऐड कर देंगे वन टीस्पून फुल। देखिए लग रहा है ना बहुत ही टेस्टी और refreshing summer special iftar party special watermelon drink recipe. उम्मीद करते हैं कि ये रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अब हमें इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।